नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कब्ज़ यानी कि कॉन्स्टिपेशन की परेशानी मुझे लगता है हर किसी घर में एक या दो इंसान को आपको ज़रूर मिल जाएगी और ये सबसे ज़्यादा मिलने वाली परेशानियों में से एक है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप कब्ज़ के पेशेंट हैं, आप कॉन्स्टिपेशन पेशेंट हैं, तो आपको अपने डाइट में किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए जिसको लेने से आपका कॉन्स्टिपेशन बहुत हद तक ठीक रह सकता है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। आप अगर खुद सफ़र नहीं है तो आपके घर में शायद कोई ऐसा फैमिली मेम्बर होगा जिसको कब्ज़ की परेशानी रहती है, आप उनके साथ इन चीज़ों को शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ करें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कब्ज़ यानी कि कॉन्स्टिपेशन किसको बोलते हैं? अगर आपको प्रतिदिन मोशन पास नहीं हो रहा है, मतलब आप स्टूल पास पर डे नहीं कर रहे हैं, तो इसको कॉन्स्टिपेशन बोला जाता है। कुछ लोग ये सोचते हैं कि अगर एक आध दिन उनको कॉन्स्टिपेशन हो गया, एक आध दिन उनको पेट सही से साफ़ नहीं हुआ तो वो भी कॉन्स्टिपेशन से सफ़रर हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपको कभी कभार पेट गड़बड़ हो जाता है, पेट सही से साफ़ नहीं होता है, तो इसको आप कॉन्स्टिपेशन में नहीं रखेंगे। हो सकता है उस दिन आपने ऐसा कुछ खाया हो या आपकी दिनचर्या ऐसी रही हो जिसके वजह से आपका पेट गड़बड़ हो गया हो। लेकिन अगर यही परेशानी आपको हमेशा बनी रहती हो, हफ्ते में कम से कम तीन से चार दिन आपका पेट सही से साफ़ नहीं होता है, तब आप इस परेशानी को कॉन्स्टिपेशन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब तब आप ये सोच सकते हैं कि आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ की शिकायत हो सकती है। दोस्तों, अगर हम बात करें, क्योंकि बहुत डिटेल के लिए मैंने बहुत सारे वीडियो कॉन्स्टिपेशन के बताए हैं, तो वो आप उनको चेक कर सकते हैं। तो आज मैं उन डिटेल्स में नहीं बात करूंगी कॉन्स्टिपेशन के बारे में। आज हम सीधे बात करेंगे कि ऐसे कौन से फूड आइटम्स हैं या ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको हमें अवॉइड करना चाहिए अगर हम कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट हैं, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमें सेवन करना चाहिए अगर हम कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट हैं, जिससे हमारा मोशन अच्छे से पास होता रहे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ना खाने वाली चीज़ें, कि आपको जिन चीज़ों को अवॉइड करना है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, आपको ऐसे भोजन को अवॉइड करना है जो बहुत ज़्यादा गरिष्ठ होते हैं। जैसे आप दालों में अगर मैं बात करूं तो आपको मटर की दाल, काले चने की दाल और उड़द की दाल का सेवन नहीं करना है अगर आप बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन से ग्रसित, और स्पेशली रात्रि के समय तो आपको बिल्कुल नहीं करना है अगर आप कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट हैं तो। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपको नए चावल का सेवन नहीं करना है। नए चावल में दोस्तों बहुत ज़्यादा माड़ होता है, उसमें फाइबर कंटेंट बहुत कम होता है, जिसके वजह से आपका मोशन में फाइबर नहीं रह जाता और आपको ईजिली वो इवैक्यूएट नहीं होता।
इसलिए आपको नए चावल का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैदा और मैदे से बनी हुई कोई भी सामग्रियां प्रयोग नहीं करनी है अगर आप कॉन्स्टिपेशन के शिकायत वाले पर्सन हैं तो। स्पेशली मैदे से बने जैसे बिस्किट हैं या फिर कुकीज़ हैं, पेस्ट्री है, केक है, ये सारी चीज़ें जो मैदे से बनी होती हैं, समोसे हैं, कचौड़ी है। और अगर आपने ऐसा नहीं है कि आप एकदम छोड़ दें, लेकिन हाँ कोशिश करें इसका सेवन कम से कम करें। और कभी अगर आप कर रहे हैं तो आप दिन के समय करें, रात्रि के समय या शाम से लेकर रात्रि के समय इसका सेवन बिल्कुल नहीं करें। और अगर खाया भी है तो बहुत थोड़ी मात्रा में खाएं, ज़्यादा बिल्कुल नहीं खाएं दोस्तों। अब हम बात करते हैं फल और सब्जियों में ऐसे कौन से हैं जिनको आपको अवॉइड करना है अगर आप कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट हैं तो। दोस्तों फलों में केला एक ऐसा है, बनाना बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन करता है और स्पेशली अगर आप कच्चे केले की बात कर रहे हैं वो हमें बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन कॉज करने में सहायक होता है, इसलिए उस कच्चे केले का सेवन कम करें और इवन केला आप कम ही खाएँ अगर आप कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं तो। साथ ही सब्जियों में दोस्तों आलू और कंदमूल, जिसे आप समझ लें जो कांद बोला जाता है, ऐसे फलों सब्जियों का सेवन आप बिल्कुल नहीं करें अगर आप कॉन्स्टिपेशन से सफ़र रहते हैं तो। साथ ही साथ आपको डिब्बा बंद सामग्रियों का सेवन नहीं करना है। जो भी पैक्ड आइटम आते हैं, चाहे वह फ्रोज़न फूड आता हो या फिर आप जो पैक्ड चिप्स हैं, वेफर्स हैं, पिज़्ज़ाज़ हैं, ये सारी चीज़ें जिसमें मैदा बहुत ज़्यादा है, आपको ये हमेशा ध्यान रखना है कि जिन चीज़ों में फाइबर बहुत कम है, फैट और कार्ब, वो भी ऐसे रिफाइंड कार्ब जो हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में है, हाई फैट जिसमें ज़्यादा है, उन चीज़ों को आपको नहीं खाना है अगर आप कॉन्स्टिपेशन के शिकार रहते हैं तो। नेक्स्ट दोस्तों, बासी भोजन भी बहुत लोगों को कॉन्स्टिपेशन कॉज करता है। अगर आप रखा हुआ भोजन खा रहे हैं तो भी आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है। तो हमेशा ताज़ा और तुरंत का बना हुआ ही भोजन का सेवन करें, रखा और बासी भोजन कतई नहीं खाएं, वो बहुत गरिष्ठ होता है और उससे भी आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है दोस्तों। अब बात करते हैं कि हमें किन किन चीज़ों को खाना चाहिए अगर हमें कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है तो। दोस्तों हमें अब सबसे पहले हम बात करते हैं दालों में, तो अरहर और मूंग की दाल सबसे अच्छी मानी गई है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन या कब्ज़ रहता है तो आप इन दोनों दालों का सेवन कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। चावल में आपको एज्ड राइस यूज़ करना, मतलब जो थोड़े से पुराने हो चुके होते हैं चावल, उनका सेवन करना है, आपको नए चावल का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। साथ ही सब्जियों में अगर हम बात करें तो आप हर रेशेदार सब्जियां और पत्तेदार सब्जियों का सेवन कर सकते हैं, जैसे कि जो लौकी है, कद्दू है, नेनुआ है, ऐसी सब्जियां जिसमें बहुत ज़्यादा रिच फाइबर पाया जाता है, उन सब्जियों का आप सेवन कर सकते हैं। पत्तेदार हरी सब्जियों का सेवन कर सकते हैं। ये सारी सब्जियां आपके लिए, आपके पेट के, आपके डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद हैं। साथ ही आप गाजर, ककड़ी, खीरा, इन सब का सेवन बढ़ाएं जिसमें बहुत रिच मात्रा में फाइबर पाया जाता है, तो वो आपके डाइजेशन को ठीक रखने में बहुत ही आप लाभप्रद रहेंगे दोस्तों। कुछ लोगों को दोस्तों डेयरी प्रोडक्ट्स भी यूज़ बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन कॉज करते हैं, तो मैं ये समझती हूँ आप दही या छाछ का सेवन करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। लेकिन जिन लोगों को थोड़ा मिल्क से, स्पेशली जो बच्चे होते हैं उनमें देखा गया जो टोडलर होते हैं उस एज ग्रुप में मिल्क से लेने से कभी-कभी उनमें कॉन्स्टिपेशन होने लगता है, तो उनको मिल्क से बने प्रोडक्ट्स कम दें। साथ ही आप जिनमें भी मिल्क यूज़ है, जैसे बहुत बार ऐसे होते हैं जिसमें चॉकलेट्स हैं या फिर ऐसी चीज़ें जिनमें मिल्क पड़ा हुआ है, तो उनसे, उन चीज़ों को उन बच्चों से अवॉइड कराएं दोस्तों। साथ ही आपको पानी का सेवन बहुत ज़्यादा करना है, कम से कम ढाई से तीन लीटर पानी आपको प्रतिदिन पीना है। इससे कम पीने से आपके शरीर में कॉन्स्टिपेशन की परेशानी हो सकती है, तो आपको पीने में भी कम से कम ढाई से तीन लीटर पानी का सेवन ज़रूर रखना है एक दिन के भीतर, चाहे आप पुरुष हैं या महिला, इससे कम पानी का सेवन आप बिल्कुल ना करें। साथ ही अगर मैं फल, मैंने नहीं बताया कि फल कौन से प्रयोग करने हैं आपको, कॉन्स्टिपेशन है अगर, तो पपीता बहुत अच्छा होता है दोस्तों, अमरूद बहुत अच्छा होता है, साथ ही जो गाजर और खीरा मैंने बताया ये भी बहुत ज़्यादा लाभप्रद हैं। तो इन फ्रूट्स का आप सेवन करते हैं तो भी आपका पेट साफ रखने में बहुत ज़्यादा मददगार रहते हैं। सब्जियाँ में आप जितनी भी हरी सब्जियाँ, पत्तेदार सब्जियाँ आपको मिलती हैं, करेला है, परवल है, लौकी है, टिंडा है, सारी सब्जियों का आप सेवन कर सकते हैं। और स्पेशली आप इन सब्जियों को रात में ज़रूर लें, क्योंकि अच्छा रिच फाइबर आप लेंगे तो आपका मोशन नेक्स्ट डे अच्छा रहेगा। इनको आप प्रतिदिन प्रयोग करें। साथ ही दोस्तों कॉन्स्टिपेशन वाले लोग अगर एक चम्मच प्रतिदिन देशी घी का प्रयोग करते हैं, उसमें आपको फ्राइड नहीं करना है खाना, आपको ऊपर से सेवन करना है। आप दाल में डाल के ले सकते हैं, अपनी रोटी में लगा के खा सकते हैं, लेकिन सब्जियां नहीं बनानी है उसमें, या दाल आपको हाई फ्लेम पे आपको घी का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि जब भी हम हाई फ्लेम पे घी प्रयोग करते हैं तो वो उसकी क्वालिटी को ख़राब कर देता है और वो देसी घी आपके लिए लाभप्रद फिर नहीं रह जाता। तो एक चम्मच देसी घी आप ऐसे ऊपर से डाल के लेना दाल में शुरू करें और जो चीज़ें मैंने बताई हैं, जो आपको लेनी है, जो नहीं लेना है, इनका ध्यान रखें। धीरे धीरे आपका डाइजेशन ट्रैक पे आने लग जाएगा और विदाउट इवन मेडिसिन बहुत सारे लोग सिर्फ अपना लाइफस्टाइल अच्छा रख के अपनी कॉन्स्टिपेशन की परेशानी को ठीक कर लेते हैं। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.